हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है dr tarun और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि tonsil जब हो जाते हैं किसी पेशेंट को तो उसकी सर्जरी कब करवानी चाहिए। tonsil एक ऐसी बीमारी है जिसका ट्रीटमेंट लेते हैं ठीक हो जाती है, बट वो बार बार होती रहती है, खास करके बच्चों के अंदर होती है और गले की प्रॉब्लम होती है। इसका एक प्रीवियसली वीडियो मैंने बनाया हुआ था कि आप आसानी से समझ सकते हैं कि tonsils किसको बोलते हैं। ठीक है, तो दोस्तों tonsil एक काफ़ी ख़तरनाक बीमारी हम इसको मान सकते हैं अगर वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, गले के अंदर ही इंटरनली वो बढ़ गई है, छोटी मोटी है, ठीक हो रही है, कोई ऐसी परेशानी नहीं है, आप होम्योपैथिक आयुर्वेदिक आप करते रहिए। मेन चीज़ आती है कि आप इसकी सर्जरी कब करवाएंगे। तो आप किसी सर्जन के पास जाएंगे, वो आपकी कंडीशन देखेंगे तो वो आपको बताएंगे कि भाई अब इसकी सर्जरी करनी पड़ेगी वरना इसकी जान को खतरा है। जैसे कि आप ये पिक देखिए, इसमें जो tonsil हमारे बढ़े हुए हैं वो पूरा रास्ता ब्लॉक कर रहे हैं हमारे गले का। तो पेशेंट को खाने में परेशानी है, खाना निगलने में परेशानी है, मुंह खोल के सांस लेने में परेशानी है। तो ऐसी कंडीशन जब भी होती है, आपने बहुत सारा ट्रीटमेंट करवा लिया है, बच्चे का अपना ट्रीटमेंट करवा लिया है, आपने होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, एलोपैथिक सब ट्रीटमेंट करवा लिया है, बट वो टस से मस नहीं हो रहा है, वो बिल्कुल भी श्रिंक नहीं हो रहा है, बिल्कुल भी वो ठीक नहीं हो पा रहा है और आपके बच्चे की कंडीशन काफ़ी ख़राब है और उसको जो नज़ला, जुकाम, बुखार, रेस्पिरेशन की प्रॉब्लम, सांस लेने में परेशानी, खांसी उसको बार बार होती रहती है, वो अब भी सेम ऐसी चल रही है, या फिर वो चीज़ें ठीक हो गई हैं तब भी उसके tonsil का साइज नहीं घट रहा है और वो ब्लॉक होने वाला है, आपस में वो जुड़ गए हैं, चिपकने वाले हैं। ऐसी कंडीशन में आपको बच्चे का तुरंत से सर्जरी करवा लेनी चाहिए, क्योंकि ये कंडीशन बहुत ज़्यादा लीथल होती है, बहुत ख़राब होती है। इसमें कई बार जो है रात को बच्चा सोता है तो सुबह को पता लगता है कि जी बच्चे की हालत तो बहुत ज़्यादा बिगड़ी हुई है, क्योंकि उसको देखा जाए तो नेज़ल पोलिप इस तरह के बच्चों को होते हैं कि जो है उसका नाक का भी मांस बढ़ा हुआ है, उसके गले का इतना ज़्यादा मांस बढ़ा हुआ है, तो पता लगता है कि बच्चे को तो भाई नाक से भी सांस नहीं आया, उसको गले से भी सांस नहीं आ रहा, मुंह खोल के सांस नहीं आ रहा है, क्योंकि वहाँ पे tonsil ने बंद किया हुआ है, यहाँ पे जो है नेज़ल पोलिप ने बंद किया हुआ है। तो इस तरह की कंडीशन है, तो आप इस तरह की कंडीशन में बिल्कुल भी लापरवाही ना कीजिए। एक केस मैंने हाल फिलहाल में देखा था, तो उसका केस मैंने नहीं लिया, देख के ही मैंने बोला कि भाई आप किसी सर्जन से मिलिए, तो बोलते हैं जी इसको दोबारा ही प्रॉब्लम हो जाएगी। तो उसके लिए यही है, आप बच्चे के खाने पीने का विशेष ध्यान रखेंगे। सर्जरी के बाद आप कुछ ऐसी मेडिसिन्स खिलाएंगे, चाहे आयुर्वेदिक खिलाइए, एलोपैथिक या होम्योपैथिक, कुछ भी खिलाइए जिससे कि दोबारा ना हो। बच्चे के खाने पीने का विशेष ध्यान रखेंगे, उसकी थोड़ी इम्यूनिटी बढ़ाएंगे तो चांसेस कम होते हैं। अदरवाइज़ जो है वही लाइफ स्टाइल है, वही चीज़ें खा रहा है, कुरकुरे, लेस, टॉफ़ी, ये सारी चीज़ें खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं, तभी कंडीशंस ज़्यादा बिगड़ती हैं। बच्चे की इम्यूनिटी पावर थोड़ी ठीक हो जाएगी तो वो tonsils दोबारा नहीं होंगे। तो ऐसे पेशेंट को मैं ही समझाता हूँ कि भाई इस समय पे इसकी सर्जरी बहुत ज़रूरी है, आप इस बात को मत सोचिए कि ये दोबारा हो जाएंगे, दोबारा हो जाएंगे कोई इशू नहीं है, आप ध्यान रखेंगे तो नहीं होंगे।
तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इस तरह की पिक्चर अगर आपके बच्चे की है तो आपको तुरंत से सर्जरी करवानी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खतरनाक बच्चे के लिए हो सकती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.